रुको चोर साले कमीना मेरा मुबैल लेके भाग गया तो हाँ यार अपने प्लाट पर आया हुआ था बहुत अरसे से आया नहीं था ना हाँ हाँ तेरी दरफ ही आ रहा हूँ अब जाता हूं मोटरसेकल से जाके अपना मुबाईल लेता हूँ है । इसी से जाके बता करता था हूं मेरा मुबाईल भाई जान त्यान अभी थोड़ी देर पहले यहां एक मोटर सबुरिख्ण मोटे सैकल फाट कर रहे हैं जार अभी थोड़ी देर पहले एक नीला मोटर सैकल कहड़ा था जमीन का मालिक था उसका घड़ जानता हूं लुक्त भाई आप महरबानी करके उसके घर का पता बता दें, मुझे उससे बहुत जरूरी काम है हाँ तु प्रेशान बात तो, मैं तुम्हें ले चलता है हाँ भाई मुझे ले चलो कब पहुंचेंगे या बस यार पहुंचे, वो देखा वो भी अभी अभी पहुंचे माजिद भाई, आजो जी जुगनू भाई माजिद भाई, ये बंदा आपसे मिलना चाहता है खेर तो है भाई, क्यों बोखलाई हुए हो और मुझे से क्यों मिलना है अरे यार, अगर इस बंदे को बताता हूँ कि तुम्हारे मोटरसाइकल में मैंने आईफोन चुपाया है तो ये कभी मुझे मोटरसाइकल नहीं देगा इसे कोई गेम करने पड़ेगी ऐसा करता हूँ, ऐसे मोटरसाइकल ही खरीद लेता हूँ भाई जान, दरसल ना मैंने आपकी ये बाईक खरीदनी थी अरे भाई, इस खटारा में ऐसी क्या खास बात है कि आप इसे खरीदने के लिए इतने बोखलाए हुए है बाईक तो वाकी कबार है, को ड्रामा करना पड़ेगा दरसल भाई साब, ये मोटरसाइकल हमारे दादा जान के पास होती थी बिकते बिकते, ये आपके पास आ गई ये तो जुगनू भाई की महरबानी हो, इसने मुझे बताया कि ये नीली मोटरसाइकल आपके पास है आप महरबानी करके ये मुझे दे दें हमारे दादा जान की निशानी मैं जल से लगा के रखूँगा आपको यह और मोटर सैकल ले ले लेना अच्छा भाई जान यह बात है चलें ऐसा करें आप मुझे इसके पैसे दे दें और अपने दादा की निशानी ले जाएं जी भाई कितने पैसे दे दूँ आपको भाई जान अब आपके दादा की निशानी का क्या ही नफ़ा लेना 35,000 की मोटर सैकल ले थी 35,000 ही आप मुझे दे दे दें और इस नयाब चीज़ को ले जें कितने अच्छे इंसान है आप मेरे दादा की निशानी और यह खटारा मुझे तो अपने आईफून से मतलब था अपना मुबैल निकाल लेता हूँ मेरा आईफून किदर गया है अरे यार यह तो आईफून है मेरी तो जिन्दगी बन गई अब इस कटारे को कहां बेचुगा मैं मैं तो बर्बाद हो गया देने वाला जब भी देता देता छपड़ फाड़ के